मंडल दिवस के औसर पर औरंगाबाद में राज़त बिधायकों और कारिकरताओं ने जातिय जनगनाना की मांग को लेकर किया प्रदर्शन औरंगाबाद में मंडल दिवस के मौके पर औरंगाबाद शहर में जातिय जनगनाना की मांग को लेकर राज़त ने शक्ती प्रदर् में आयोजन किया गया जिसमें जातिय जनगनना को लागू करने बैक लोग में OBC कोटे को पूर्ण करने और अन्य OBC से संबंधित मांगों को लेकर आश्ट्रिय जनतादल ने शहर में विशाल जूलुस का आयोजन किया यह जूलुस और अंगबाद गांधी मैदान से चल कर कल सदसिय राज़त परतिनिधी मंडल कलेक्टर से अंदर मिलने गए अंदर जिला दिकारी सौरफ जुरवाल को एक ग्यापन सौपा गया ग्यापन प्रधान मंतरी ननेंदर मोदी के नाम था जिसमें जातिय जनगनना की मांग की गई थी ग्यापन सौपने गोह विधायक वीम नहीं की जा सकी है जब तक की जातिय जनगनना नहीं होगा वो भी सी को नयाय नहीं मिलेगा इस दोरान नभी नगर विधायक डबलुसी ने बताया कि उनके दल के राष्टिया ज्यक्ष लालू परसाज यादों की मांग है की जातिय जनगनना होनी चाहिए पढ़ान मंतरी नरंदर मोदी जब रेली में सरया अपने आपको पिछडा का बेटा कहते हैं क्या तब जातिय बैमैनस से नहीं फैलता है उन्होंने परधान मंतरी को धोंगी का गोह बिधायक भीम कुमार यादो ने बताया कि जातिय जनगनना बंद करना ही दुरभागे पूर न था उन्ह पूर्व बिधायक सुरेश महता परधेश महासचीव कोलेश्वर परसाद जादो इंजिनियर सुबोध कुमार सी जीला प्रवक्ता डॉक्टर रमेश जादो परधेश रुपाध्यक्ष उदय उजवल युवाननेता चुशिल कुमार चातरनेता विकास जादो जीला पाश पूनम देवी चातर अध्यक्ष धर्मेंद्र यादो युवा अध्यक्ष राहुल यादो नंदलाल यादो सुनिल यादो रभी यादो पंकज यादो संतोष यादो विकास राय यादो संजे यादो मुन्ना अजीज देंद्र यादो संजीत कुमार आदी सैक्णों की संख और दिदान सभा में परतिपक्ष के नेता आदव ने तेजस्वी आदव जी के आवहान पर पार्टी ने निर्ने लिया कि देश में जाती जन गन्ना होने चाहिए आज साथ अगस्त है मंदल दिवस के रूप में पूरा देश मना जाता है घरीवों कुन्याई मिलाजी के दिन तो जाती है जनगन्ना का जो मुद्दा है जो इस देश में जनगन्ना को हक मिलना चाहिए जाती है अधार पर वह हक से बन्चित है हमारे गरी बुर्वादो अपनी जाती का आकड़ा लोगों को नहीं है कि कितनी अवादी हमारी है अगर जाती है जनगन्ना इस देश में हो जाता है तो लोगों को जो मौलिक अधिकार मिलना चाहिए तो निती आयोग जब भी कोई योजना बनाती है तो गन्ना के अधार पर बनाती है और जितनी हमारी अबादी इस देश में सब्सक्राइब कर दिया जाता है तो हमारे लालु यादव जी हमेशा समाजी की लड़ाई लड़े हैं और आज समाजी के लड़ाई का देने को जेलों के सलाफों में डाल दिया था लेकिन हमारे नेता डरने वाले नहीं है जुकने वाले एक जनता का जो अधिकार है लों का जो अधिकार है गरीवों का जो अधिकार है यह जाती है जनगन्ना के अधार पर ही हो सकता है और दूसरा जो हम लों का जो मांग है कि जो मंडल कमीशन जो लागू हुआ था तो कई सिफारिस के साथ लागू हुआ था जिसको सरकार में अनुमोधन किया तो वह जो सिफारिस है वह बंद बक्से में पड़ा हुआ है तो हमारी पाटी चाहती है कि उन सिफारिस को भी लागू किया जा इन तमाम मुद्दाओं को लेकर के आज राश्टिय जनता तल के जो अध्य आखिलेथे आदय को जिसके संक्राइए लूग थे कौई यृँन के नियम और निकालनकी है परिष का पर्धानमंट्री तो ये कह रहा है कि इस से देश में जाती बीद्वेस पहलेगा जब विहार विधान मंडल का सत्र चल रहा था तहीं भारतिये जंता पार्टी के लोग ने दोनों सद्रों में ध्वनिमत से प्रस्ता पारित हुआ कि इने जाती है जनगना होना चाहिए दिली में मामला लंबी था यही बारतिये जंता पार्टी के लोग है यह जो लोग नौटंकी कर रहा है यह अब हिंदुस्तान की जंता बरदास्त करने वाली नहीं है बहुत हो चुका है नौटंकी इस देश में एक तरफ आपकी सरकार है सदन चलते इस मान को सदन में उठाइए और धौनी मत्रे इस बील को पास करिए कि इस देश में जाती है जनगना को जो है होना चाहिए लोग हमारे नेता अधनेत जस्वी जी के आवान पर जाती है जनगना कराने के लिए हम लोग आज पूरे और अंगा वजीला रखती है जनतादल के सारे साथी लोग मन्य विधायत लोग हमारे परिशक अजाद गांदी जी सहीद हम लोग दियम को ग्यापन दिये यह अगर जाती है जनगर्णा की मांग आपकी मानी नहीं जाते हो भी सिकी तो क्या करेंगे आगे क्या होगा अगे हम लोग का अधनेता का आदेश होगा आधने बाद आधने बाद बिहार में हर कलेक्ट रेट पर राष्टी जनता दल गए एक एक कारे करता हम लोगों के राष्टी एदर्ट्स लालु पुर्शाद ज़ादो जी और भाई तीजस्वी जी के आवाहन पी एक कारे करता पैदल मार्च करके आभी इस ग्यापन सोप बिधान सभा से पारित करके राष्ट भारत सरकार में हम लोगों इस सदन से जातिये जनगन्ना के लिए भेजा था अब भाजपा की जो सरकार है उसको वहां पर लागू नहीं कर रही हो कहती है कि अभी हम लोग इसको नहीं करना चाहते कि जातिये बेस बढ़ेगा हम बेचने वाला बेचने वाला हूं तो आज जो गरीब का हक दिलाने की बात हो रही है तो उसमें मुकर क्यों रहे जातिये जनगन्ना अतिया वशक है इस हिंदुस्तान के अंदर हमारे राष्टिय धक्षने का है कुट्ते का बिल्ली का शेर का जिसका भी देखिए उसका जन हमारे नेताओं ने जोड़ तरीके से इस बात को उठाने का काम किया है सड़क से लेकर सजन तक में इस बात का आज बूज है और मंडल कमिशन में जो भी रिकमेंडेशन थे वह आज तक लागू नहीं है तो हमारा डिमांड था आज के दिन कि मंडल कमिशन के तहट जो भी अनुशन सा की गई थी उसको सव परतिशात लागू किया जाए जो जणगणा चल रही है उसमें जातिय जणगणा हो और जातिय जणगणा इसलिए हो तो कि हम किसी जात बात की बात नहीं कर रहें लेकिन कम से कम संक्या तो पता चले कि बाई जो संसाधन असी परसेंट जनता के लिए होना चाहिए वो बीस परसेंट लोग जो है वो संसाधन का इस्तमाल कर रहे हैं तो वो असी परसेंट जो अबादी है उससे विहीन है जब संख्या मालूम चलेगी तभी तो आप उनके लिए जन कल्यानकारी योजना लेकर करके आंगे उनके जो जो उनको आगे बढ़ने के लिए ज़रोरी है तो हमारा यही डिवाण था कि जन संख्या जो चल रहा है वो जाती जन गणना हो और जाती जन गणना के हिसाब से संसाधन का बटवार हो यही सब हमारा मूरू रूपसर दिवाद अगर नहीं होगा तो क्या करेंगा नहीं जाती आधार पर जिसकी जिन गणना हो और जाती जन गणना हो और जाती जन गणना के रोड़ने और मंडल कमिशन को करने के लिए और जब तक हमारे देश का बहुत बिढमना है यहां बकरी की गणना होती है पसु की गणना होती है मकान और घरों की गणना होती है पेणों की गणना होती है मगर मानों की गणना कराने से केंद्र सरकार काफी डर रही है इसलिए राष्टिये जनता दल्या मांग करती है कि मंडल कमिशन के जितने भी सिफारिस है सबको अच्छर सा 100% पालन करें और जितने भी सरकारी हर्षियों में पैक लॉंग जो खाली पड़ी रिखता है उसको यथा सिग्र हो अरच्छन के पदती को भरा जाए यह आरच्छन से एक इठा घसकाया आप प्रति दिन आरच्छन को दुबोया जा रहा है एक दिन ऐसा नहों कि पूरे देश से आरच्छन कोही समाप्त कर दिया जाए वो दिन दूर नहीं है नरेंदर मोदीजी आज जिस तरह से सामान्तियों के चंगूल में फस गए है वो सिर् मानिये नरेंदर मोधी जी को पूरे OPC-CST समाज की ओर से सुभकामना देना चाहते हैं कि आपकी सुभुद्धी में और बढ़ोतरी हो और इसी तरह आप काम करते रहें ताकि अगला चुनाव में आपको गर्त में मिलते जरासा भी देरी में आतर मुलता जो है वो जात्म जन्गन्ना का है तो वारे होगे पानिये नर्दपरसाचे, देजस्वी जी, पूसरवल और अन्यमहाकटबंधन के जल के जुभी निता है आपके पिहार के मंत्री मिकिस्पमाती का रचनत वस्वाथ है भारतसरकार के इ सपी जीवाक के सभी जन्गन्ना के जानवर का जन्गन्ना होगा सित्फ व्यक्ति का आद्मी का जन्गन्ना नहीं होगा ये नरेद्रमुदी का जो है मनसुपा है और हमारे महागणबंधन के निता चाहते हैं जनहीत के लिए जनहीत के लिए जातिये जनगनला हो इस जाती का कितना यहां संख्या है अगर संख्या की गिंती होनी चाहिए अगर संख्या की गिंती होता है तो उनी अधार पर जो आरचिक होटा है अगर उसमें कमी है तो आरचिक होटा गी और बढ़ाया जाएगा और दूसरा ये है, कि मंडल कमिशन का पूच भाग जो जाग पया था रिस भाग अभी बाकी है सिस भाग पर भी जो है अमारे निताओं का जोर है कि मंडल कमिशन का सिस भाग पचा है उसको भी लागू की इसलिए हम लोग को उतरना पड़ा तो दुमुहुआ साब जो है जादियो और बीजेपी के लोग अगर दुनों गड़बंधन वो सरकार में हैं यहां भी और केंडर में निकला वागा दर चाहते नितीश कुमार तो जाती जंगन्ना करा सकते थे और कारण क्या है दुनों में कि आप मांग किजिए हम करेंगे नहीं लेकिन मैं बता दना चाहता हूं नितीश कुमार को भी और माननीय प्रधान मंत्री नरिंदर मुदी जी को भी कि आप ताम खोल लिजे ताम खोल करके जंदा को पुकार को सुनिए और नहीं तो हम लोग अहां से लेकर के रधानी रधानी से लेके दिली तक साणक पर उतरने का काम करेंगे जब तक हम लोग का जाती जनगन्ना नहीं होगा तब तक हम लोग पुरा धर्ना पर दर्शन करते रहेंगे अगर आपकी मांगे अगर नहीं मानी जाती है फिर क्या करेंगे वोही हो कर चाती है सदे सेंगर्ण कि लिए जुए जो में गाल किमिशन का आज तक लागू नहीं हुआ, हमारे लालू परसाद यादो और तेजेसी वादो नेतापरती वच्छ के आगान पर हम लोग आज और अरंगाबाद में परदासन करने काम किया जाती जंगना लागू कराने को हम लोग तो यश्री जी के भाई मुश्मिन हो जिहार के हैं, जी कि आवान पर सुपरा भी धाल सबासे आ हुए हैं, मनियत पर है कि सुपादी के देखरेश में हम लोग शेकड़ो का करता यहां जीला में आई हुए हैं जाती हैं जंगना के लिए ताकि केंदर सरकार सारे किस मुद्धे पर आया है परकास जी आप लोग आज कलेक्टेट में हम लोग अरे सुनील कहा ला अब बला पार्णिय ते जस्वी आदो यहां पर हम लोग जितने भी हमारे गाज्याने सभी लोग हम लोग ते जाती हैं जंगना को लेकर के हम लोग केंदर सरकार से मांग कर कृषण के मांग करूप्यात हैं भी ओड़ग में जाती हैं यहां टो खथाएयों में टार्चिकल था किस्षण सब्सकिया चाहरा जअरे नोग में लेकर करें जर्ट इकर कर्वेगां ना चादर का सुन रहा है ना कुछे का सुने वाले हैं ना दिपक्षा सुन रहा हैं